इसमें तीन बल्ब को हम लोग सीरीज में कनेक्शन करना सिंगेंगे तो इसके लिए हम लोग को तीन होलडर चाहिए और तीन बल्ब और कुछ वायर चाहिए तो सबसे पहले हम लोग इसका कनेक्शन करना सिखते हैं तो एक होलडर हम लिए इसको क्या करना है ये तार के कर देना कनेक्ट कर दियां और इसको आप टाइट कर देना इसकुरू को टाइट कर दियां यह इसकुरू टाइट हो गया और फिर इस वाले टुकड़े को इसको भी इसमें कनेक्ट कर देना है तो यह इसमें कनेक्ट कर दियां यह इसमें कनेक्ट हो गया कि यह इह CONNECKT हो गया। अब इधोनों CONNECKT होगया, अब इस वायर को यह होलडर से CONNECT कर देते हैं। तो ये इसको इससे कनेक्ट कर दियें, ये इससे कनेक्ट हो गया, अब ये कनेक्ट हो गया, अब ये देखिए ये वाली होल्डर को, ये वाली तार को इस होल्डर से हम कनेक्ट कर दियें, ये, ये, ये हो गया आपको, ये कनेक्ट हो गया, अब इस दो जिससे हम लोग supply देंगे इसको यह इस point से और यह point से हम connect कर देते हैं तो सबसे पहले इसको इससे connect कर दिए यह वाली point से connect कर दिए यह connect हो गया और यह एक और point बचा तो इस point से इसको connect कर देंगे इस point से इसको connect कर दिए यह यह इसका connection यह connect हो गया इससे तो इस परकार यह आपका series में connection पूरा हुआ अब इसको हम इसमें जला के देखते हैं बल्ब लगाए इसको यह बल्ब तीन बल्ब हैं तीन बल्ब हुआ तीनों को एक परतेख होल्डर में हम लगा दियें तीनों को परतेख होल्डर में लगा दियें ऐसे उसके बार यह लग गया तो देखिए यह series में connection पुरा हो गया अब इसको हम जला के देखते हैं तो यह आपका board है यह extension board है अब हम extension board पर इसको connect करते हैं यह और यह connection हो गया तो देखिए इस परकार मेरा यह थिये थिनों bulb जल गया यह थिनों बड़ जल गया यह थिनों बड़ में एक ज़ेसा व और होटता ही लग रहा और जबकि शेरीज में क्या होता है आपके series connection में voltage अलग-अलग होते हैं लेकिन यहां तीनों में समान voltage है क्योंकि तीनों का resistance सेम होगा इसलिए इसका voltage भी तीनों में सेम है और current तो एक ही रहता है सब जगा current तीनों में current एक ही रहेगा तो इस परकार मेरा ये series का connection पूरा हुआ है जिसमें तीन बाल में को हम लोग connect कियें